संग्ठन और पार्टी के बहराईश के निताओं का धन्यवाद देता हूँ कि इस गंबीर समस्या को लेकर के लीडर ओपोजिशन जी से मिले थे वो और कली जब मेरी अलनीय मातप साथ पांडी जी से बात हुई तो हम लोगों ने तै किया कि जिन बच्चों का नुकसान हुआ है गायल हुए हैं चोट खाये हैं उन परिवार के सदस्टों को बला करके मैं मिलूँगा और पार्टी की तरफ से जो कुछ मदद हो सकती है वो हम लोग करेंगे जब से भाति जिता पार्टी की सरकार उत्तपते से बनी है जानवरों का आतंक हर जगे देखने को मिल ला है चाहे हमारे गाओं हो चाहे हमारे रहसी इलाग शहर हो और चाहे हम नॉड़ा गाज़ाबाद की कभी कभी ख़बरे सुनने को मिलती हैं से भी खबरे आती हैं और आपको याद होगा कि जिस समय चुनाव चला था देश के प्रधान मंतीजी ने कहा था कि उत्तव पदेश में जानवरों की समस्या का समाधान हो जाएगा और उन्होंने अपने भाशन में भी ये कहा कि हमारे पास पूरा रोड में अपतियार है इस समस्या का समाधान तुरंत हो जाएगा लेकिन इधर हम लोग देख रहे हैं हर दिन कोई न कोई एक्सिडेंट हो रहा है जो सडकों पे जानवर हैं उससे जान जा रही है हमारा एक साथी जो यहां खड़े वो करके कह रहा है यह सच्चाई है कि पूरे उत्तव देश में लगातार जो छुटा पशु हैं जानवर हैं उनकी वज़े से जान जा रही है और इधर समाजवादी पार्टी ने विधान सोभा में भी सरकार को जगाने की कोशिकर की टाइगर से लेपर से जो हमारे जंगल के किनारे वाले जिले हैं उनमें समय समय पर जाने गई है जिसमें विजनौर है पीली भीट है लखीमपूर है आपका सीतापूर है आगे बहराईश है, सरावस्ती है, बर्रामपुर है इन तमाम जिलों में सुचना है जहां पर जानवर आए है जंगलों से निकल करके आए है और अटेक की आए जिससे बड़े पहमाने पे लोगों की किसानों की गरीबों की जान गई और इधर जो सुनने को मिलना है और देखने को मिलना है कि गीदर की बज़े से पूरे के पूरा जो हमारा छेतर परिशान है लोग भैवीत हैं, डरे हुए हैं हमारे तमाम पतकार साथी भी मौके पे गए हैं परिवार के सदस्तों से मिले हैं, उनकी बाक्चीत भी उन्होंने दिखाई है और सरकार अभी भी गंभीर नहीं है कभी सरकार ड्रोन उडाती है कभी मुख्यमंती जी गोदी में बच्चे लेकर ये साबित करने कोशिश करते हैं बच्चे सुरच्चे थे हैं और हमने मदद करती है और जब मदद भी की गई तो उसमें भेदवा हुआ है कम से कम सरकार को गरीब के साथ भेदवाब नहीं करना चाहिए इन्होंने गरीबों के साथ भी भेदवाब किया है समाजवादी पार्टी की मांग है जिन बच्चों की जान गई है। उन परिवार के सदेशों को दस लाख रुपए की मदद हो। और जो घाल बच्चे हैं उनको एक लाख रुपए की मदद सरकार को करनी चाह sehen yर। उनका पूरा है उनका पूरा इलाज औरह। सुराशा का इंतजा होना चाहिए। जानवर जान ले रहे हैं यहां पे तो और जिन्हों ने जैसा मैंने पहले कहा कि जिन्हों ने जानवर की समस्था को खतम करने के लिए बड़े बड़े वादे किये थे उन लोगों की जवाब दे ही निश्यत होनी चाहिए और वादा खिलावी पर सवाल भी उठने चाहिए जानवरों की समस्था से निपटने के लिए एक S.T.F. बनानी चाहिए और या फिर कीदर की समस्था का समधान के लिए ये भी केस S.T.F. को ट्रांसफर कर देना चाहिए जो लोग देखते ही कहते हैं ठोक दो के गीदरों को भी ठोक देना जानवरों की इंकाउंटर की जेखे है उनके रहासी जंगलों को अबैद कटाई से रोकने की जरुवत है और सच्चाई ये है जब से भारती जंता पार्टी की सरकार आई है बड़े पेमाने पे जंगल की कटाई होना शुरू हुआ है बड़े पेमाने पे जंगल काटे जा रहे हैं जानवरों की समस्या से निपटने के लिए बुल्डोजरी सोच से उभरना होगा उन आईएस अधिकारियों और मंतियों में दंडात्मक करवाई होनी चाहिए जिनें इन कामों पर तथा के दिरूप से लगाए गया था अगर आपको याद हो एक नोडल आफसर तयार किया गया था एक नोडल आफसर की जमेदारी थी जानवरों की समस्था कर समधान के लिए आखके कार उन नोडल आफसर पर क्या खारवाई हो रही है क्या कोई दंडात्मक कारवाई सरकार ने की है कै नहीं किया क्या सरकार करी कि उन पर इस काम के लिए दिया गया अर्वों का फंड कहा गया क्योंकि wildlife management पे जो खर्चा होता है या समय समय पे जो सूचना मिलने पर सरकार खर्च करती आकर का वो और वो रुपए का क्या हुआ पैसे का क्या वज़ा है कि उनके अपने लोगों को बंदूग लेकर के निकलना पड़ रहा है या हो सकता है कि जिन मंत्री का विभाग है उन्हें भी काम करने का मौका न मिला उन्हें काम करने न दिया जा रहा हो इस दिए हमें उम्मीद है कि इन भेडियों की समय से का समाधान सरकार जल्दी ढूणेगी और इन भेडियों को नहीं पकड़ पा रहे हैं तो ठोकों नीती के तहएक STF को भी ये जिम्मेदारी दे दी जाए है। सरकार तो हर बात छिपाना चाहती है। तो 191 दिनों में पूरी हुई है ये पूरी। लगभग 100 पेजे प्रति दिन का आकड़ा है अगर हमें साब किताब लगाएं तो। इसी से पता चलता है कि इसके बारे में कितना सतही पर दिखावड़ी चर्चा हुई होगी। तो सोचिए कितना चर्चा हुई होगी। अगर इतनी बड़ी रिपोर्ट थी। 18,626 पेजों की। तो क्या चर्चा हुई होगी उस पर। दरसल यह भाजपाई रिपोर्ट है जो त्यार हुई है। वन नेशन, वन इलेक्शन और वन डोनेशन। अखिलेशी, यह कि जी तक वयान आया है में कि देए कि जोवजात सप्र से पहले समाजबादी उंटे-गरीब का राशन खा जाते थे। इसके साथ ही साथ बववा घर में 12 बजे तक सोता था और माफिया समानते सरकार चलाते थे। यह सब भिसे-पिड़े डायलोग हैं पुराने वाले हैं। और मैं इसलिए क्याता हूँ कि यह सब पुराने डायलोग हैं। पुराना सब कुछ है निसाब किताब। उत्तरपदेश की जनता नया चाती है, नया अविकार चाती है। इनको हटाएगी सता। यह हटने जा रहे हैं। आप समझनों कितना संतुनन बिगड़ा है। मैंने आप से कहा और कई बार मैंने आप से आपके बीच में इस बात को कहा। कि उत्तरपदेश सरकार को कम से कम टॉप 10 माफियों की सूची जारी करने चाहिए। वो टॉप 10 माफिया कहा है और किस दल में। इसकी सब को जानकारी हो जाएगी। मुख्यमंत्री जी पहले मुख्यमंत्री हैं। जिन्होंने अपने मुकदमें बापिस लिये हैं। और कितने गंभीर मुकदमें लिये हैं। कितने गंभीर मुकदमे लिए हैं यह हमादे आधेनी माताफ़ाद पांडे जी उस सब जानते हैं उनके बारे में और अगर विस्तार से सुनना चाहो तो मैं को माई कोने दे दूँ तो यह जो मुख मुद्बे हैं उन मुद्बों से ध्यान हटाने के लिए मुख वंद्धिजी लगातार इस तरह की बातचीत कर रहे हैं लेगे बहुत दुखत है कि अगर ऐसी घटना हुई है कहीं क्योंकि हर एक के घर में कोई नो कोई काम करने वाला व्यक्ति या इस तरह का रहता है कभी कोई घर परिवार वाला नहीं चाहेगा कि ऐसा हो जाए उसके घर में ऐसी घटना हो जाए उन्हें ऐसी लिए परेशान क्या आ रहा है कि एक तो वो समाजवादी पार्टी है और दूसरा भारती जिन्ता पार्टी को इससे लाम मिलेगा हिंदु मुस्लिम डिवाइड करने में ये पहले दिन से स्ट्राटीजी है भारती जिन्ता पार्टी की कि समाजवादी पार्टी को कैसे बदनाम किया जाए और अगर कहीं कोई मुस्लिम है तो बदनाम सवादी पाड़ी काटी को कर दो उसने मुझसे कहा कि सुरक्षा मिली चाहिए उससे नियाय मिलना चाहिए और जो दोसी है उनके खिलाब कारवाई हो उसकी नौकरी जा हो मंदिर परसद में थी उसकी नौकी न चीनी जाए और उसके परिवार के उपर अननेस्सरी दवाब न बनाया जाए क्योंकि सरकार कोशिश कर रही है कि दवाब बनाया जाए क्योंकि उसमें भाड़ी जन्ता पार्टी के ही लोग शामिल है तो कमिकम मिल्किपूर गए हैं उस बेटी के न्याय दिलाने के लिए भी कुछ नो कुछ कहेंगे कल को भारती जनता पार्टी ये कहेगी क्योंकि वन नेशन वन इलेक्शन हो जाएगा चुनायोग का काम क्या है फिर चुनायोग में भी जो अधिकारी है करमचारी उन पर भी बहुत खर्चा होता है और आप साजित से साथधान इसलिए रहिए कि इसमें करमचारी और अधिकारी आउट्सोर्स किये जाएंगे लेटरल इंटी से लाए जाएंगे माली जगर लेटरल इंटी से लाए गए तब और अभी भी आपको जानकारी होगी जहां जहां चुनाव है दस सभी बेलो हटा दिये गए हैं अगर उनका कहीं भी किसी तरीके से समाजादी पार्टी या समाजादी पार्टी से जुकाव है या उनके नाम के आगे कुछ शकर लिखाए तो ये तो आपको भी पता है तो क्या ये इतना बड़ा चुना आउक्सोस करके कराएंगे कल को तो ये चुनाव को ही खत्म कर देंगे क्योंकि एक बाद चुनाव खत्म हो गया तो पांच साल हम बेतन क्यों दे अगर बचाना ही चाहते हैं खर्चा तो भादेंटा पार्टी अपनी रैलियां क्यों इतनी ज़्यादा करती है उनकी पांच रैलिय में ही इतना खर्चा हो जाता है कि पुरा चुनाव को बेतन चल सकता है और अपनी पार्टी के राश्टे देशे कभी चुनाव कर सकते थे कहीं घटना हो और खासका दलेद पिश्रों के ऊपर इस तरह का न्याय हो उसके खिलाफ कारवाई होनी जो दोसी लोग है और भादेंटा पार्टी का डबल स्टेंडर कोई पहली बार नहीं है डबल स्टेंडर उनका हमेशा राए डबल स्टेंडर आप याद होगा जब यहाँ पर गवर्णर थे रामनाई जी डी एम एससपी अधिकारी कौन पोस्ट हैं उनके बारे में हर दिन चर्चा करते थे और आज आप बताईए टॉप में कौन सब पोस्ट हैं कई ऐसे अधिकारी पोस्ट हो गए हैं जिनके कारण बहुत सारे लोग कुछ बनने से पहली रिटायर हो गए नजाने कितने ऐसे अधिकारी हैं जो वहाँ तक पहुंच सकते थे उन्हें मौका मिल सकता था वो रिटायर हो गए सब पाकिस्तान ने कहा है कि बाइटी से बीजेपी अपने भसवासुर को डूण रही है अभी देखिए हर्याना हा रहेंगे महरास हा रहेंगे जहां जहां चुना होंगे वहाँ बीजेपी हा रहेगी कम से कम बीजेपी को अपना भसवासुर तो डूणना चीए मैंने आप से कहा कि अगर STF पे इतना ही भरोसा है और ठोको नीती इतना ही उन पे है तो ये केस भी उन्हें को ट्रांसफर करना है क्यों रखें हम फॉरस डिबार्डमेंट पे और जहां तक आप सबाल उठा रहे हैं जो बात पूछ रहे हैं उसके गहराई में अगर आप जाएंगे जो STF के लोग हैं सुनने में आ रहा है और जानकारी मिल लई है कि अगर गहरे एक तरह के लोग एक तरह से हैं तो उन में से सबसे ज़्यादा अगर कही हैं तो जौनपूर के लोग है और जौनपूर में किसने पोस्ट करवाया है ये सबसे बड़ा सवाल है जिसका हमको भी ढूणना है कि आखरकार कैसे कैसे पोस्ट हो रहे हैं जौनपूर के ही सब इसके पीछे कोन है मैं तो कहूंगा लीडर ओपोजिशन का अधिकार है तो वो बिल्कुल और उसका इस्तेमाल करें जो अधिकारों के देखे आप हमें और लीडर ओपोजिशन को नहीं बताओगे हमें क्या करना है अगर अधिकारों में आ रहा होगा तो मैं कहूंगा कि उसके अधिकारों का इस्तेमाल हो हमारी पार्टी के मेंबर है और मैंने कहा सदन में भी इस बात को कहा किसी के भी धार्मे कामों में जादे हस्तचिप नहीं सरकार को करना चाहिए वो बहुत बड़ा सवाल है और हमारे पक्ष यही है कि किसी भी धार्मे के मामलों में सरकार को हस्तचिप नहीं करना चाहिए बड़ी साज़श है दरसल आपको हमको सब को जहने में आपको याद होगा महला आरकषड की बात हुई थी क्या महला आरकषड लागो हो जाएगा क्या सरकार इस बात के लिए तैयारेगी कब तक महला रचल लगो हो जाएगा और फिर जो रिपोर्ट में बता रहे हैं कि 18,626 पेज थे 18,626 पेजिस की रिपोर्ट थी ये One Nation, One Election और 191 दिनों में पूरी हुई है ये पूरी लगभग 100 पेजिस प्रतिदिन का आकड़ा है अगर हमेसे आप किताब लगाएं तो इसी से पता चलता है कि इसके बारे में कितना सतही पर दिखावड़ी चर्चा हुई होगी तो सोचिए कितना चर्चा हुई होगी अगर इतनी बड़ी रिपोर्ट थी 18,626 पेज़ों की तो क्या चर्चा हुई होगी उस पर दरसल ये भाजपाई रिपोर्ट है जो त्यार हुई है One Nation One Election One Donation अखिलेशी प्रचा जाते थे इसके साथ ही साथ बवबा घर में 12 बज़े तक सोता था और मागे समानतर सरकार चलाते ये सब घिसे पिड़े डायलोग है पुराने वाले और मैं इसलिए क्याता हूँ कि ये सब पुराने डायलोग है पुराना सब कुछ है निसाब किताब उत्तरपदेश की जनता नया चाती है नया विकास चाती है इनको हटाएगी सता ये हटने जा रहे हैं आप समझनों कितना संतुन बिगड़ा है मैंने आप से कहा और कई बार मैंने आप से आपके बीच में इस बात को कहा कि उत्तरपदेश सरकार को कम से कम टॉप टेन माफियाओं की सूची जारी करने चाहिए वो टॉप टॉप टेन माफिया कहा है और किस दल में इसकी सब को जानकारी हो जाएगी मुख्यमंत्री जी पहले मुख्यमंत्री है जिन्होंने अपने मुकदमे बापिस लिये है और कितने गंभीर मुकदमे लिये है कितने गंभीर मुकदमे लिये है यह हमादे आदेनी माताफ़ाद पांडे जी सब जानते हैं उनके बारे में और अगर विस्तार से सुनना चाओ तो मैं को माईकों ने दे दूँ तो यह जो मुख्य मुद्दे हैं उन मुद्दों से ध्यान हटाने के लिए मुख्यंतिजी लगातार इस तरह की बातचीत कर रहे हैं एक सवाल है अप लगता है कि सरकार आपके बिधायकों पर भी आपके कारकटाओं पर बदले कारवाई कर रही है जाहिद देख जो आपके हमेले हैं नकी नोकराणी की मौत पर बैतमेट्मेट्रो सुलाइट का मामला दर्श किया गया लेकि बहुत दुखत है कि अगर ऐसी घटना हो इए करिEMA क्योंकि हर एक के घर में कोई तो कोई काम करने वाला विक्ति या इस तरह का रहता है कभी कोई घर परिवार वाला नहीं चाहेगा कि ऐसा हो जाए उसके घर में ऐसी घटना हो जाए उन्हें ऐसी लिए परेशान किया आ रहा है कि एक तो वो समाजवादी पार्टी है और दूसरा भारती जिन्ता पार्टी को इससे लाम मिलेगा हिंदू-Muslim डिवाइड करने में ये पहले दिन से स्ट्रेटीजी है भारती जिन्ता पार्टी की कि समाजवादी पार्टी को कैसे बदनाम किया जाए और अगर कहें कोई मुस्लिम है तो बदनाम समाजवादी पार्टी काटी को कर दो और आज आप बताईए टॉप में कौन सा पोस्ट हैं कई ऐसे अधिकारी पोस्ट हो गए हैं जिनके कारण बहुत सारे लोग कुछ बनने से पहली रिटायर हो गए नजाने कितने ऐसे अधिकारी हैं जो वहां तक पहुंच सकते थे उन्हें मौका मिल सकता था वो रिटायर हो गए ऐसा बेडिया से बचाओ यह भारती जंता पार्टी हाइवे बनाना न जानती है अगर हाइवे बना रहे होते ही लोग तो आपका पुर्वांचल भी अच्छा चला होता बुंदेर खंड भी अच्छा चला होता और फिर आगरा से लेकर सॉरी मुंबई से लेकर कि जो दिल्ली वाले इक्सप्रेस वे है वो एक लाग करोड प्रोड की एक लग कुर्वांचल इए अगर वहा गड़े हो रहे है तो यह सवाल कख़ा होता है कि अफिर गड़े कैसे हो रहे ह chanting Q3 यह तो अच्छी बात है कि दूसरे दल भी लगे हुए गड़वंदन को जिताने के लिए तो पॉलिटिकल पार्टी है वो क्यों नहीं लड़ेंगे क्यों नहीं अपना काम करेंगे वो तो अच्छी बात है उनके काम करेंगे फिलाद दोनों दल तैयारी कर रहे हैं आप हमारे बारे में तो जानते हो नहीं इस समय देखे अगर भीडिये से अलग हो जाओगे तो बड़ी दिक्कत में आएंगे हम और आप लोग इतने परिवार के लोग बेखे हुए हैं आप सुनिये मैं तो एक बच्चे से सुन रहा था भी मैंने कर उसके चोड जो जपटा मारा जो तो बोले पिता ने बताए कि पिता ने बचाया उस बच्चे को सोचिया तो कितनी दहशत में परिवार रह रहे होंगे और फिर तब कि उन पर घर भी ऐसे नहीं है जहां पर सुरच्चित सो सकें और बाड़ के समय पर सुचो कैसा जीवन आपन होगा ना खाने को ना कुछ इंतजाम दवाई का ना पीने को पानी है और गरीबी आप दिखाई देरी कैसी गरीब आलत में रह रहे हैं इतना तो लिब्रन होना चीए सरकार को अब आप कहरों कि उसकी क्योंकि बॉड़ी नहीं मिली इसलिए मदद नहीं होगी अचा वो घरीब परिवार के सादर से वो दुख में है उनके सामने परेशानी है वो खुद चाते हैं कि उनका बच्चा मिल जाता क्या वो नहीं ढूंड रहे होंगे वो बताव एक बच्चे के लिए अगर एक बच्चे की डैड बॉड़ी नहीं मिली तो उसे मदद नहीं कर दी सरकार ये है सरकार तभी मैंने कहा कि जो क्रोध करेगा वो योगी नहीं हो सकता इसलिए मढदादीज मुख्यंत्री आई मैं आपको बताना हूँ कि बीजेपी इतना बुरा हारेगी उत्तबर देश में जिसके आप कलपना नहीं कर सकता लोग इंकितार कर रहे हैं बस चुनाव कब हो जाए सब भाग गये होंगे बेडिया हमाई आज की आवाज वो इसलिए मुख्यंदीजी हेलिकॉप्टर लेगे गए जिससे कोई बेडिया उन्हें दिखाई न दे आप खुछ सोचिए अगर हेलिकॉप्टर थोड़ा भी नीचे आएगा उसकी आवाज से कोई जानवर रुकेगा नहीं वो आप खुछ जानते इन बातों को वो भेडिया ढूड़ने थोड़ी गए थे और सोचिए गोदी में बच्चे को लिया उन्हें सोचिए आप और बच्चों की मदद नहीं कर रहे और कुछ बोला उन्होंने भी मिल्की पुर्म नहीं बोला क्या क्या बोल दिया अपता हो है पूछिए पूछिए वो कई बार बोल चुके है आप बता हो नहीं आप देखे मेरी भी तस्वीर देख लो आप और उनकी भी तस्वीर देख लो माफिया कौन लगए ये बता तो और नहीं मान देए सवाल उसे पूछ के देख लो इतना तो कभी-कभी भड़का जाना चीए क्या किया रहे हैं क्या बाते कर रहे हैं आप मेंसे बहुत सारे साथी रहे होंगे जिस समय रतन टाटा जी आये थे आदें आपको वह जो मशीन क्या बोलते हैं उसको बड़ी कॉलेट अरे जो जिससे राशन के लिए पॉस मशीना याद है आपको हम लोगों ने शुरू किया था और राशन का डिस्टिबूशन कितना बहतर हो सके वो सब कोशिस की थी और कर रहे थे हम लोग ये देवे कुछ नहीं रहे हैं मुखंदी क्या दे रहे हैं बताओ चुनाओ था तब क्या दे रहे हैं रिफाइन लेल चैना और अफका मिल लाए और अब क्या मिल लाए और सोचिए जो बाड़ पीड़ित इ ouais खाना हो कहां मिला उनको आप बगल में देखाईए जहां पर ये गौंडा में बार है क्या दे रहे ही दो कैसी पूरी दे रहे हैं क्या सबजी दे रहे हैं क्या खानी का इंजाम कर रहे हैं कहां पानी का इंजाम कर रहे हैं कहां दबाई का इंजाम कर रहे हैं कम से कम इनको नकल करने चीए समाजवादी पैकिटों की मुझे याद है समाजवादी पैकिट जब बाटे गए थे उस समय आपका पराग भी मुनाफिय में आ गया था और हर चीज उसमें क्वालिटी की थी और क्वालिटी इनकी वहीं देख लो इनका जो दिया हुआ है वो स्मार्ट फॉन उंगली घिसते रही है चलता ही नहीं है यह एप टॉप आज भी चल ला है मैं आपको बता रहा हूँ मैं आपको बता रहा हूँ कि बीजेपी इतना बुरा हारेगी उत्तबर देश में जिसके आप कल्पना नहीं कर सकूँ लोग इंतितार कर रहे हैं बस चुनाव कब हो जाए सब भाग गये होंगे बेडिया हमाई आज की आवाज वो इसलिए मुक्षंदीजी हेलिकॉप्टर लेगे गए जिससे कोई भेडिया उन्हें दिखाई न दे आप खुछ सोचिए अगर हेलिकॉप्टर थोड़ा भी नीचे आएगा उसकी आवाज से कुछ जानवर रुकेगा आप खुछ जानते इन बातों को भीडिये ढूड़ने थोड़ी गए थे और सोचे गोदी में बच्चे को लिया उन्होंने सोचे आप और बच्चों की मदद नहीं कर रहे और कुछ बोला उन्होंने भी मिल्की पुरम नहीं बोला बोला पहुछ आता हुआ पूल भी नहीं बच्चों की बार बोल शुके हैं आप बताओं नहीं आप देखे मेरी भी तस्वीर देख लो आप उनकी भी तस्वीर देख लो माफिया कौन लगया इसा बताते हैं और नहीं मानते हैं सवाल उसे पूछ के देख लो इतना तो कभी-कभी भड़का जाना चाहिए क्या कह रहे हैं क्या बाते कर रहे हैं आप मेंसे बहुत सारे साथी रहे होंगे जिस समय रतन टाटा जी आये थे याद है आपको उजो मशीन क्या बोलते हैं उसको और ये जो जिससे राशन के लिए पॉस मशीना याद है आपको हम लोगों ने शुरू किया था और राशन का डिस्टिबूशन कितना बैतर हो सके वो सब कोशिस की थी और कर रहे थे हम लोग ये देवे कुछ नहीं रहे मुख्षंदी क्या दे रहे हैं बताऊं चुनाओ था तब क्या दे रहे हैं रिफाइन तेल चैना और अब क्या मिल ला है अब क्या मिल ला है और सोचिए जो बाढ़ पीड़ित इलाके हैं कमसिकम उन्हें तो अच्छा खाना मिल जाए कहां मिल ला उनको आप बगल में देखाईए जहां पर ये गौंडा में बाढ़ है क्या दे रहे ही दो कैसी पूरी दे रहे हैं क्या सबजी दे रहे हैं क्या खानी के इंजाम करने हैं कहां पानी के इंजाम करने हैं कहां दबाई के इंजाम करने हैं कमसिकम इनको नकल करने चीए समाजवादी पैकेटों की मुझे याद है समाजवादी पैकेट जब बाटे गए थे उस समय आपका पराग भी मुनाफिय में आ गया था और हर चीज उसमें क्वालिटी की थी और क्वालिटी इनकी वहीं देख लो इनका जो दिया हुआ है वो स्मार्ट फॉन उंगली घिसते रही है चलता ही नहीं है रैप टॉप आज भी चलना है मैं आपको बता रहा हूँ कि बीजेपी की सरकार जब चली जाएगी और इस बार जाएगी चुनाव में आयुद्या वर्ल्ड क्लास सिटी बनाने का काम समाजवादी लोग करेंगे अब आयुद्या कैसे वर्ल्ड क्लास सिटी बने जिसमें वर्ल्ड क्लास इंफ्रासेक्चर हो और आपने हम समाजवादीयों का काम भी देखा है और मुख्यंती जी तो बहुत ज़्यादा काम देख रहे होंगे लोग भुवन जैसी बिल्डिंग उन्होंने एक कहीं बनाई हो तो बता दें जिस बिल्डिंग वो बैठ रहे हैं आप लोग भी देखते होंगे दूर से एकाज साथी हो सकता है मुख्यंती का ओफिस भी देखाया हो हमारे समय तो कारगरता भी देखाया थे मुख्यंती ओफिस इस समय तो कुछ ही जा पाते होंगे उस ओफिस में सब नहीं जा पा रहे होंगे कुछी साथ ही आ रहे हैं आप बताएए लोगमन कैसा बना हुआ है इस पर मुद उटवाई है नहीं जैसे देखिए ऐसा है कहा जाना चाहते हैं आप आप से मिलने के लिए आप बनवादो आपकी पॉर्मिनेट कुर्सी वाँ लगवादोंगा आप वो हड़े नहीं जूँगा जिस समय आए कि सरका उसी समय आप भी मिलने मिलोगे उन्हीं आप कैसी बाते हैं आप एक काम करिए एक तस्वीर उनकी रखिए एक तस्वीर हमारी रखिए दोनों में कौन क्या लग रहा है बतातो आप दोबारे क्यों बलवाते हो बात नहीं और मुगद में कितने उनके उपर सोची आप कितने मुगद में रहे हैं उनके उपर और कितनी गंभी धाराओं के मुगद में उनके उपर एक नोडल आफसर की जमेदारी थी जानवरों की समझा कर समधान के लिए आखिर क्यार उन नोडल आफसर पर क्या खारवाई हो रही है क्या कोई दंडात्मा कारवाई सरकार ने की है कै नहीं किया यह क्यार सरकार करी क्यों पर इस काम के लिए दिया गया अर्वों का फंड कहा गया क्योंकि वाइल डाइब मेनेजमेंट पर जो खर्चा होता है या समय समय पर जो सूशना मिलने पर सरकार खर्च करती आखिर का वो अर्वों रुपए का क्या हुआ पैसे का क्या वज़े है कि उनके अपने लोगों को बंदूग लेकर के निकलना पड़ रहा है या हो सकता है कि जिन मंत्री का विभाग है उन्हें भी काम करने का मौका न मिला उन्हें काम करने न दिया जा रहा हो इस दिए हमें उम्मीद है कि इन भीडियों की समस्य का समाधान सरकार जल्दी ढूड़ेगी और इन भीडियों को नहीं पकड़ पा रहे हैं तो ठोको नीती के तहग स्टेफ को भी ये जिम्मेदारी देती चाहिए सरकार क्यों बताएगी या क्यों आख्रेश सही देगी सरकार तो हर बात च्छिपाना चाहती है अब इन जिनों में बाढ़ है जितने भी हमारे तराई के छेत रहें सम्में बाढ़ है सीतापुर में बड़े पैमाने पाढ़ है पीली भीत में बड़े पैमाने पे नुकसान हुआ है शाहजापुर से लेके जितना हिलाका है बाढ़ से परभावे तो गोरगपुर खुद मुक्ष्वंती जी का जिला वहाँ पे लोग महीनों से परेशन ने बाढ़ की कारण तो सरकार क्यों सच्चा ही बताएगी सरकार तो हर बात छिपाना चाहती है और कभी-कभी छिपाने के लिए हमारे मीडिया के साथियों का भी सारा लिखते है अब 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 कर दे रहा हूं का अब अच्छे से बता लेंगे इन्होंने काई कि पहले सनातर नास्था से खिलवाड होता था इनको तो भीवाजित धाचा प्यारा था इधर मुख्यमंत्री जी और मुख्यमंत्री जी के स्टेड्मेंट कुछ अलग तरह से आ रहे है समाजवादियों ने और खासकर मैंने कभी किसी संत, किसी अपने महंत, किसी सहन्यासी के बारे में कुछ नहीं का अगर उनको लगता है कि वो शब्द ऐसा है जिसका भाव वो किस रूप में ले रहे है तो हम तो यह कहेंगे कि हमारे उत्तवदेश के मुख्यमंत्री नहीं है वो मठादीज मुख्यमंत्री है और फिर मठादीज मुख्यमंत्री से उम्मीद भी क्या करोगे आप इसी तरह की बार्षा की उम्मीद करोगे और ये एक दिन से नहीं हुआ है जब से बीजेपी हारी है तब से कुछ संतुरन गड़बड़ा गया है एक बात सर उन्होंने और कही इसी प्रक्रावलों कि भसमासुर बन गया, जब से 2015 में जादा सीतों मिली है देखे जितना हमने पढ़ा है या जितने यहां लोग बैठे ही जिनको जानकारी होगी उन्होंने का कि सपाव कॉंग्रेस भस्वासुर हैं देखे भस्वासुर दो नहीं हो सकते हैं बीजेपी अपने भस्वासुर को डूण रही है अभी देखिए हर्याना हा रहेंगे महरास हा रहेंगे जहां जहां चुना होंगे वहां बीजेपी हा रहेगी कम से कब बीजेपी को अपना भस्वासुर दो डूणना चीए मैंने आप से कहा कि अगर एस्टीएफ पे इतना ही भरोसा है और ठोको नीती इतना ही उन पे है तो ये केस भी उन्हीं को ट्रांसफर करना है क्यों रखें आप फॉरस डिबार्टमेंट पे और जहां तक आप सबाल उठा रहे हैं जो बात पूछ रहे हैं उसके गहाराई मेंगर आप जाएंगे जो स्टीएफ के लोग हैं सुनने में आरा है और जानकारी मिल लिए है कि अगर 17 एक तरह के लोग एक तरह से हैं तो उन मैं से सभसे ज्यादा अगर कही है तो जॉनपुर के लोग हैं और जौनपूर में किसने पोस्ट करवाया है ये सबसे बड़ा सवाल है जिसका हमको भी ढूंड़ना है कि आखिरकार कैसे कैसे पोस्ट हो रहे हैं जौनपूर के ही सब इसके पीछे कौन है झाल